आपके booklet के अंदर ये example salt मैंने किया हुए मैंने जो आपको copy में लिखवाया बिल्कुल सेम वही example है बस masses change है 2kg, 4kg, μुस, μुके given है 2N की force मैंने लगा दी आप फेली ये चेक करेंगे कि इसमें इनकी separation होगी की नहीं होगी आप चेक कर सकते हैं मैंने maximum static calculate किया 10N तो इन body को separate करने के लिए कितनी force required है 10N तुमने कितनी लगाई 2N तो इनकी separation नहीं होगी नहीं होगी तो कौन से friction है static, static है तो F और F बनाना पड़ेगा और free body diagram बनाना पड़ेगा equation बनानी पड़ेगी force की solve करके F की value आएगी पर अगर इसी question के अंदर मैंने force कितनी लगा दियो थी 200N body को move करवाने के लिए कितनी चाहिए थी 10N तुमारे पास है 200N तो कौन से friction है kinetic और फिर अभी example किया A1, A2 की value can be calculated यह अपने कर लिया next example आपने करना है वो यह करके दिखाना है question है यह अपनी copy में note करें प्लीज M मान लो यह एक object है यह एक और object है अपनी copy में note करें प्लीज यह M और 3M इसका जो mass है जो नीचे का mass है वो 3M given है 3M है, उपर का mass M है और यहाँ पर force कितनी लग रही है 2MG force लग रही है यहाँ friction है यह smooth surface है आपको mu k की value given है 0.1 और आपको इस question में निकालना है relative acceleration मुझे पहले यह बताओ कि सीधा relative acceleration इसका मतलब क्या है नहीं, वो ठीक है पर इसका मतलब क्या है कौन सी friction role play कर रही है कानेटिक तो यह दूसरी अच्छी बात ही है कि आपको 95% question में दिया होता है कि blocks इक ठे ouев करेंगे या नहीं करेंगे तो सोचिओ कि इतनाcem अहाँ होगा question तो तुम्हें दिया हुआ है इक ठे move कर रहे है तो static answer है और तुम्हें दिया हुआ है इक ठे move नहीं कर रहे है तभी तो कह रहे है relative acceleration तो इसका मतलब इसमें friction कौन सी है? कानेटिक. इसमें check नहीं करना, सीधा कानेटिक का ही concept लगेगा. तो कानेटिक friction लगेगा इसमें, तो कानेटिक friction की value इसमें होगी क्या? f of k is mu k into normal reaction की value इस surface पे किती है? mg. तो f of k, mu of k कितने है? 0.1 into mg. clear है? कानेटिक friction की value आगी, अब direction of कानेटिक friction, क्योंकि आपने force नीचे अपलाई की, तो कानेटिक यहाँ पर पीछे, और इसको मिलेगी आगे. तो yellow, यह कानेटिक आगे, और ऐसे यह कानेटिक पीछे. clear है आथा? direction of friction clear है? next है, free body diagram. तो यह m का free body diagram, और यह 3m का free body diagram बनाते हैं, तो इनके उपर, यह कुछ values है, यह friction Fk है, यह 2mg है, यह 3m है, यह m है, और यह F of k है, यह मानलो आगे जा रहा है, with an acceleration of A1, और यह आगे जा रहा है, with an acceleration of A2, A1 and A2. ऐसी बनेगा free body diagram, तो Fk, Fk अपने निकाल दिया, तो acceleration की values, A1 and A2 different होगी, क्योंकि sliding friction है, kinetic friction है, तो activation same है हो सकती, A1 and A2. तो first उपर वाले block की equation क्या बनेगी, F of k is equal to, M into A1, और F of k की value हमारे पास है already, कितनी? 0.1 into M into G, is equal to M into A1, M से M, cancel, तो A1 की value क्या होगी? 0.1 G is the answer. ऐसी दूसरे वाले case के लिए, 2 M G, minus F of k, F of k, is equal to 3 M into A2, तो 2 M G minus F of k की value, अलरी हमारे पास है कितनी? 0.1 M G, is equal to 3 M into A2, M, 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 cancel, solve करके क्या आ गया? A2 कितना आ रहे? 3 M G, यहाँ पर, friction तो उपर है, normal reaction, वो तो ground पर है न, smooth पर तो friction तो उपर गूम रही है, तो जहाँ friction वहाँ का normal reaction, हाँ जी बोलो, 6.6.3, बस, कि G B, बस यही है, अब क्या करेंगे, दोनों को minus करके निकालने के relative acceleration, तो तुम यहाँ पर जब multiply करोगे, तो relative acceleration क्या हैगी? A2 minus A1, calculate कर लेना इस यह answer, method समझ में आ रहे हैं,